जी हाँ मित्रों, तो आज है थर्ड फरवरी गुरुवार, यानी UPSC prelims को अभी चार महीने और दो दिन बाकी है। दो मुद्दे आज देखने हैं। एक तो ये UPSC का नोटिफिकेशन आ गया, तो अब बाकी चार महीने में क्या Char-Minar बन सकता है कि नहीं, क्या पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए। और दूसरी बात कि पिछले तीन दिनों में Current Affairs में जाने लायक क्या था। जो Economic Survey और Budget आया उसका तो अलग से एक घंटे का वीडियो मैंने कल रिलीज़ कर दिया था। अपार्ट फ्रॉम that ये इंटरनेशनल रिलेशन, एनवायरनमेंट, रामसार के नए वेटलैंड साइट भारत में रिकॉग्नाइज किए गए, पॉलिटी के कुछ समाचार वो क्या थे वो भी देखते हैं। सो फर्स्ट UPSC का ये नोटिफिकेशन और उसके बाद वो तीन दिन के Current Affairs, दो चीज़ देखते हैं। हाँ, तो पहली बात, नोटिफिकेशन आ गया है। अब सबसे ज़्यादा वैकेंसी अगर पिछले कई वर्षों में मुझे अगर याद आता हो तो 2014 में थी 1200 से ज़्यादा, और जितनी वैकेंसी होती है तो उस हिसाब से प्रीलिम से mains में कितने लोगों को पास करेंगे, 13 to 14 times of vacancy. तो उस साल 16,000 से ज़्यादा लोगों को mains लिखने का मौका मिला था। और फिर इंटरव्यू में कितने को बुलाएंगे, तो जितनी वैकेंसी है उसके 2.5 से 2.7 टाइम्स ज़्यादा लोगों को mains क्लियर करवा के इंटरव्यू में बुलाएंगे। तो उस साल 3,000 से ज़्यादा लोगों ने इंटरव्यू दे दिया होगा, वो भी ऐतिहासिक, क्योंकि उसके बाद तो धीरे धीरे वैकेंसी कम हो रही है। इस साल जो लेटेस्ट आया उसमें करीब 800 से ज़्यादा वैकेंसी है। उस हिसाब से 12,000 लोगों को mains लिखने का मौका मिलेगा, 2,000 लोगों को इंटरव्यू में जाने का मौका मिले। फिर भी कंपेयर टू लास्ट ईयर थोड़ी ज़्यादा वैकेंसी है, 9,000 के मुकाबले 12,000 लोग कैन होप नाउ कि वो प्रीलिम पास करके mains में जाएंगे। तो दम कम लगाइए। बाकी क्या है, क्या एज और अटेम्प्ट लिमिट में कोई चेंजेस किए गए? नहीं, कुछ दिख नहीं रहा है। वो CSAT paper two aptitude maths reasoning वाला वो क्वालिफाइंग है, हाँ वो क्वालिफाइंग ही है। ऑप्शनल सब्जेक्ट हटा दिए क्या? नहीं, कुछ नहीं हटाया, वो हमेशा का जारी है। सिलेबस या एग्जाम फॉर्मेट में कोई चेंज किए? कोई चेंज नहीं किए। ऊपर ऊपर से जो मैंने नोटिफिकेशन देखा तो ऐसा लगा अब अच्छा कुछ हो फिर भी तो आप मुझे बताना कमेंट में, if there is some secret, वो उसने गुप्त रूप से एक आध दो लाइनें चेंज कर दी हो कुछ। हाँ, तो अब मामला ये है कि क्या अपनी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए वो तो छः महीने जब बाकी थे prelims के तब भी बता दिया था, तो उस हिसाब से आई होप की तैयारी चल रही है। लेकिन कई लोगों को अभी भी ये लगेगा कि मुझे नहीं लगता कुछ खास तैयारी हुई है, ऐसा तो बहुत सारे लोगों को लगेगा ही। देखिए, some level of anxiety is natural. आप सीरियस हैं अपने कैरियर के बारे में तो थोड़ी चिंता होना तो है कि हाँ मेरा नंबर आएगा कि नहीं, इतना सारा सिलेबस है। एक आध excel file बना लो या डायरी में लिख दो कि इतने मेरे सब्जेक्ट या चैप्टर्स या टॉपिक्स अभी बाकी हैं, और फिर डेली, वीकली और मंथली बेसिस पर मैं इतना इतना ख़त्म करने वाला हूँ। तो if you are a serious player और काफ़ी महीनों से तैयारी कर रहे हैं तो आप एक आध बार ये एक्सरसाइज करेंगे, अपने आप पता चल जाएगा कि बहुत ज़्यादा चिंता की ज़रूरत नहीं है, ठीक ठाक अपनी गाड़ी चल रही है। फिर भी लगे कि मेरा काम नहीं हो रहा है तो उसका मतलब आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं।
तो क्या कर सकते हैं टाइम बचाने के लिए? पहला तो गोल्डन रूल है कि जो भी चीज़ ट्वेंटी मिनट्स टेक्स्ट पढ़ के आप समझ सके तो फोर्टी मिनट उसका वीडियो देखने मत बैठो। और दूसरा, Current Affairs, आर्ट कल्चर, नदी नाले पर्वत महल, international relation, diplomacy, political science वाले वो ज़रूरत से ज़्यादा उसमें घुस जाते हैं, तो कितना परीक्षा के लिए काम का है उस हिसाब से हर टॉपिक को आप इज्जत दीजिए तो आपका काफ़ी सारा टाइम बच जाएगा। और भी होता है टाइम क्यों मैनेज नहीं हो रहा है आपका कि घड़ी घड़ी आपको व्हाट्सएप और ये TELEGRAM और फेसबुक देखने की आदत है, लत छोड़नी है तो एक बेस्ट ऐप है Forest App, फ्री में एंड्रॉयड पे मिलती है, इंस्टॉल कर दो, उसमें टाइमर डालो ट्वेंटी फाइव मिनट्स या जो भी, तो उतने दिन आप उतना टाइम आप व्हाट्सएप फेसबुक ये सब एक्सेस नहीं कर पाएंगे। वो ऐसा करेंगे तो इधर जो प्लांट बन रहा है वो प्लांट मुरझा जाएगा। सो लाइक दैट आप करिए कुछ हफ्ते तक इसे यूज़, तो अपने आप लत थोड़ी कम हो जाएगी। खैर मेन मुद्दे पे आते हैं कि आप में से कई लोगों को कि मुझे तो मैंने तैयारी शुरू ही नहीं की अभी। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको जनवरी महीने में ही पता हो, हो कॉलेज में कि ऐसा UPSC का एग्ज़ाम भी होता है, तो क्या करें अब? तो उनके पेरेंट्स कुछ बार, नहीं बेटा तुम फिर भी अप्लाई कर लो, तेरा एक्सपीरियंस हो जाएगा, फॉर्म भर दे तुझे अनुभव मिल जाएगा। तो ऐसा करना चाहिए कि नहीं? Should I give attempt for experience और not? In my opinion you should not do that. उसका कारण कि समझिए जितना समय मांगता है तैयारी के लिए, सिक्स टू एट मंथ्स या उससे ज़्यादा, तो वो मांगता है। अभी चार महीने और दो दिन बाकी और आप कुछ जानते ही नहीं और फिर भी आप जा रहे हैं इस जंग में, होगा ये कि फिर वो पच्चीस दिन के क्रैश कोर्स, एक घंटे की लक्ष्मीकांत की summary, top hundred most important current affairs, ऐसे सब में वो उलझे रहेंगे, फ्री में, पेड में, पायरेसी में, जो कि कुछ खास काम का नहीं। आपने जो ढंग की पढ़ाई करनी है तो उसमें से कुछ सॉल्व हो सके। ऐसे लोग जो फिर परीक्षा देंगे तो परीक्षा देकर आप जब बाहर आते हैं तो आपने पोस्ट एग्जाम एनालिसिस करना चाहिए कि आपने क्या गलतियां की थी, जो मैं कौन से विषय में से क्या प्रश्न पूछा था, वो कितना इजी या डिफिकल्ट था, थियरी का था, किधर से पूछा गया, ये सब का एनालिसिस खुद करना चाहिए। मैंने जो टिक किया वो सही था कि नहीं, बाकी सब ये कोचिंग वालों के आंसर किया है, मेरा कुछ स्कोर अच्छा बन रहा है कि नहीं वगैरह। लेकिन वो आप सही से कर नहीं पाएंगे क्योंकि आपने असल में तो तैयारी बराबर की नहीं है, जिसके चलते क्या होगा, even after the exam is over you will not realise कि ये गलती किधर हुई थी, कोई सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ लिया था, कम पढ़ लिया था, जो बुक चाहिए थी वो नहीं देखी थी, कुछ और ही माल देख रहा था। And as a result next year भी आपका फेलियर होने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि फॉर नेक्स्ट ईयर वही जो लोग होते हैं वो ये समझते हैं कि नहीं मैंने तो पढ़ा था ना पिछले साल, पिछले साल जो मैंने एक घंटे की ये लक्ष्मीकांत की समरी देखी थी या पच्चीस दिन का जो क्रैश कोर्स किया था तो मुझे तो सब आता है, और वो तो बस थोड़ा टाइम रिवीजन में नहीं मिला इसलिए मैं फेल हो गया। नहीं तो दूसरा कि नहीं वो तो यूपी बिहार के लोग मेरी सीट ले गए, दैट टाइप ऑफ वो जो कड़वाहट, लेकिन खुद का वो देखे नहीं कि मुझे जो पढ़ना था मैं क्या उसमें नहीं कर पाया। तो फिर वो गंड घमंड और आत्मविश्वास और कड़वाहट में आप अगला साल भी आपका वेस्ट हो जाए। And lastly demotivation will also happen. सिर्फ बिना तैयारी के एक्सपीरियंस के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं तो फेल होना तो most likely it will happen. और जब रिजल्ट आएगा प्रीलिम का तो 15 से 20 दिन फिर आप डिप्रेशन में चले जाएंगे। पेरेंट्स, रिलेटिव, नेबर, फ्रेंड सबको जवाब देते देते, क्योंकि सब खुलासे, हाँ तू बन गया IAS की नहीं। एंड लास्टली कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि शुरू में आपको कहे हाँ हाँ एक्सपीरियंस के लिए दे दे, लेकिन फिर आप फेल हो जाए तो पूरा साल वही आपको ताने मारते रहे। और घर में कोई पड़ोसी भी मिलने आए या आप कहीं जाए सोशल फंक्शन में तो दूसरे 10 लोगों को सुनाते रहे, नहीं इतने तो दिया था, नहीं इसका नंबर है, तो वो बेइज्जती करते रहते हैं, अपना जो मेंटल पीस होना चाहिए तैयारी के लिए उसको ख़राब करते रहते हैं। तो मित्रों ये आपको 6 अटैम्प्ट मिल रहा है, 9 अटैम्प्ट मिल रहा है, up to age limit unlimited attempt मिल रहा है, अच्छी बात है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बिना तैयारी के बस एक्सपीरियंस के लिए आप उसे देंगे। आप दे सकते हैं, but you are going to waste your time, mental peace and future prospects also. खैर अभी तो ठीक है, बाकी सब लोग जो तैयारी कर रहे हैं उनको अभी क्या करना चाहिए, बाकी ये जो 4 महीने और 2 दिन बाकी हैं, 2 3 4 अटेम्प्ट देके जो बैठे हैं, थोड़े बहुत मार्क्स से जिनका prelims mains इंटरव्यू रह गया तो उनको तो सब पता है, उनको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। बाकी जिनको कुछ तैयारी नहीं हुई या थोड़ी बहुत तैयारी हुई पहले अटेम्प्ट दे रहे हैं, तो अब क्या होना चाहिए मित्रों? आदर्श परिस्थिति में, इन आइडियल सिचुएशन, ये जो पिंक कलर के सब्जेक्ट हैं ये आपके फरवरी एंड तक खत्म हो जाने चाहिए थे। Indian history, geography of India and physical geography, polity, economy, environment, agriculture, मैं इसको साथ में गिनता हूँ, and optional subject. This is ideal situation कि ये फरवरी एंड तक में ख़त्म हो जाए, या इससे पहले भी ख़त्म हो गया तो इवन बेस्ट। इसके अलावा क्या बाकी कुछ ऐसे सब्जेक्ट ऑरेंज कलर में अब दिखेंगे कि वो प्रीलिम से 2-3 महीने पहले, मतलब समझिए कि वो मार्च या अप्रैल महीने तक में आपके ख़त्म हो जाए, ऐसी कोशिश होनी चाहिए। जैसे कि science technology, CSAT paper 2 का ये सब मैथ्स रीजनिंग वाली चीज़, Current Affairs, वो चीज़ें। और फिर ब्लू वाली चीज़ें वो प्रीलिम से पहले ख़त्म हो, वो आदर्श है। फ्री टाइम में थोड़ा थोड़ा देखता रहना चाहिए, जैसे कि ये मेंस पेपर 1 में सोसाइटी, मेंस पेपर 2 के लिए गवर्नेंस, फिर ये इंटरनेशनल रिलेशंस, फिर एथिक्स, ये सब मतलब एक आध बार आपने अब पढ़ा हो तो धीरे धीरे वो मैच्योरिटी जैसे डेवलप होती है। इस तरह अभी आपने पढ़ा है, बहुत सारे Current Affairs देखेंगे, एग्जाम प्रीलिम एग्जाम के बाद वापस से रिवीजन करेंगे, you will be able to connect many things और आप अच्छी क्वालिटी के जवाब लिख पाएंगे तब। एंड लास्टली ऐसी चीज़ें जब prelims के बाद ही हो सकती हैं, जून में प्रीलिम खत्म होने के बाद, तो येलो कलर में उसमें क्या है, world history, post independent India की history, disaster management for paper 3, world geography, security for mains paper 3, internal security वाली, और ये सब निबंध लेखन, मेंस Answer Writing वगैरह। तो ये है। अब उसमें भी आपने प्लस माइनस बहुत सारी चीज़ें करनी होंगी, डिपेंडिंग कि आप अब तक कितना पढ़ चुके हैं और कितना अब आपको छोड़ना पड़ेगा।
बाकी कुछ प्रश्न जो पहले भी कई बार मैंने बताए थे, लेकिन फिर I will repeat it. क्या मैं कोई पेड प्रीलिम टेस्ट सीरीज ज्वाइन करूँ कि नहीं, उसका जवाब क्या है? कोर्स सिलेबस पहले ख़त्म करो। ये बैंक या कैट की एग्जाम नहीं कि मैथ्स का फॉर्मूला जान लिया बस फिर प्रैक्टिस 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 करनी है। पहले आपने बहुत सारा General Studies के पॉइंट्स जानने हैं, तब जाके लॉजिकल एलिमिनेशन आप कर सके। दादू दयाल संत कबीर के कंटेम्पररी थे कि नहीं, तो इसका क्या जवाब है? ऐसा एमसीक्यू कुछ पूछा था एग्जाम में, पहले में आपको पता होना चाहिए अच्छा संत कबीर कौन से ज़माने में थे, वो कौन से युग में थे, और ये दादू दयाल उनका कहाँ पर हमने पढ़ा था वगैरह। ऐसे ही तो क्या ये कोई मैथ्स का फॉर्मूला तो है नहीं, cost price plus profit equal selling price. तो टेस्ट सीरीज से पहले वो सब आप ख़त्म करिए। पेड mains टेस्ट सीरीज ज्वाइन करूँ कि नहीं, भाई कोर्स सिलेबस खत्म तो चार महीने बाकी है। मैं कोई चिकना चुपड़ा ऑनलाइन प्रोग्राम खरीदूँ कि नहीं, वो सब अभी दिल बहलाने की बात है, असल में परीक्षा में उपयोगिता अब कम है। Should I spend rest of my life in current affairs और नॉट, ये भी दिल बहलाने की बात है। असल प्रीलिम में इतना कोई Current Affairs वो पूछते नहीं, और जो पूछते हैं वो ऐसा होता है कि ये जो मंथली Current Affairs पीडीएफ फाइल होती है उसमें से तो एक दो सवाल सॉल्व हो, बाकी जो भी बारह पंद्रह बीस पच्चीस पूछे हो वो तो कुछ बाहर ही अलग ही दुनिया होती है। तो in reality it is not so greatly helpful. और ये टॉपर्स बोले I D S C, E P F O और ये E P W, economic and political weekly, Sansad TV और शशि थरूर की किताब देखूँ कि नहीं, उसका भी वही जवाब, कोर्स सिलेबस खत्म करो पहले। हाँ, तो ये एक बात हुई। अब हम दूसरे मुद्दे पर आते हैं कि ये फर्स्ट फरवरी मंगलवार, सेकंड फरवरी बुधवार जब Budget आया, थर्ड फरवरी गुरुवार जो आज है, Current Affairs में जाने लायक चीज़ें क्या थी। Budget और Economic Survey वो तो मैंने कल अलग वीडियो उसका बना दिया। उसके अलावा क्या, तो रामसार के नए वेटलैंड्स भारत में रिकॉग्नाइज किए गए, बखीरा और खिजड़िया, एक उत्तर प्रदेश में, गुजरात में। इंटरनेशनल रिलेशन के कुछ समाचार हैं और पॉलिटी का कुछ देखते हैं। मित्रों, ये जो सब साइबेरिया और रशिया में जो पक्षी होते हैं वहाँ बहुत सर्दी पड़ती है, तो वो आते हैं माइग्रेट होके इंडिया की तरफ। तो उसके अलग-अलग सब ये बर्ड फ्लाईवे होते हैं। उसमें आप देख सकते हैं कि ये जो ग्रीन कलर वाला वो भारत देश में से जो होके जाता है, तो स्वाभाविक है बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स भारत में भी आते होंगे। तो उसमें एक मशहूर जगह खिजड़िया बर्ड सेंचुरी गुजरात के जामनगर में, उसे रामसार वेटलैंड साइट के रूप में इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया गया। तो भारत में अभी कुल 48 रामसार वेटलैंड साइट है। वेटलैंड साइट मतलब आर्द्र भूमि, और उसमें दो नए ऐड हुए, तो 48 मतलब उसमें दो इंक्लूडिंग टू ऑफ दिस. एक है Khijadiya bird sanctuary in Jamnagar Gujarat, और दूसरी है उत्तर प्रदेश में बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी।
अब यहाँ पर कौन कौन सी प्रजाति पाई जाती है इसकी मैंने लिस्ट इधर दी है। ये वाला pelican, Indian skimmer, common pochard, Dalmatian pelican, grey lag goose, common crane, ये सब खिजड़िया में पाया जाता है। और उत्तर प्रदेश में क्या पाया जाता है, तो वहाँ के जो फ्रेश वाटर वाला ये जो चीज़ है, notable fish species, European carp, catfish, wago attu और गैंजेटिक आलिया, सिल्वर कार्प वगैरह। काम का है क्या? जवाब है यस। 2020 की प्रीलिम के एनवायरनमेंट में एक प्रश्न पूछा था कि Ceylon frogmouth, coppersmith barbet, grey chin minivet और व्हाइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट, ये चीज़ क्या है? पक्षी है, बर्ड्स है, प्राइमेट मतलब वो बंदर हैं, रेप्टाइल्स जैसे सांप होता है, एम्फीबियन जैसे मेंढक होता है, तो इसमें से क्या है? तो ये वाली चीज़ बर्ड्स थे, और ये भी क्या है, खिजड़िया वाली लिस्ट जो मैंने बताई वो बर्ड्स है, और ये वाली बताई ये फिश है। हाँ, तो थोड़ी बहुत ये सब जानकारी रहनी चाहिए। फिर इंडिया का नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, तो उस प्रदूषण कम करने के लिए बनाया गया था 2019 में। अभी पता चला कि जितना पैसा दिया स्टेट गवर्नमेंट्स को उसका बहुत कम पैसा वो यूज़ कर पाए। उत्तर प्रदेश को जितना पैसा दिया अभी तक 3 साल में हार्डली 16% इस्तेमाल किया, तो फिर प्रदूषण से लड़ना मुश्किल है। फिर पॉलिटी फेडरलिज्म, लोकपाल एंड लोकायुक्त, उसका कानून 2013 में बना और उसमें सब स्टेट्स को बोले गए कि आप भी लोकायुक्त बनाइए, लेकिन सब स्टेट्स ने नहीं बनाए, बहुत सारे स्टेट में बनाना बाकी है। और दूसरा, जिन स्टेट ने बनाए हैं वहाँ पर भी उनको बराबर पावर नहीं दिए गए। जैसे गोवा के लोकायुक्त के पास प्रोसिक्यूशन करने का पावर नहीं, वो सिर्फ सरकार को कुछ एडवाइस दे सके। फिर उत्तर प्रदेश, बिहार में जो लोकायुक्त कानून है उसमें कुछ ऐसा लिख दिया गया कि जो लोग लोकायुक्त में जाकर फर्जी केस दायर करेंगे, ये वाला ऑफिसर भ्रष्ट है, ये वाला मिनिस्टर भ्रष्ट है, तो उस कंप्लेन करने वाले पर ब-, बड़ी सी सजा की जाए। तो वो चिंता का विषय को वो एक्टिविस्ट को ऐसी डर लगे कि हमें ही परेशान किया जाएगा, हम कुछ शिकायत करेंगे। तो उत्तर प्रदेश में कुछ लोकायुक्त कानून बना, उसमें ऐसा है कि 8 साल तक एक ही लोकायुक्त रह सके। तो उसमें क्रिटिक्स को ये लगता है नहीं तो फिर जो रूलिंग पार्टी का फेवरेट पर्सन उसको लोकायुक्त बना दिया तो 8 साल तक वो तो बस हाजी हा करता रहे और सरकार के खिलाफ कोई एक्शन ना ले वगैरह वगैरह। So these are what challenges to corruption और मेंस पेपर 2 के सब मुद्दे। ये है आसाम और उसके नॉर्थ साइड में है अरुणाचल प्रदेश। दोनों के बीच बॉर्डर डिस्प्यूट कुछ चल रहा है सालों से, बालीपरा एंड सादिया फुट हिल्स में। फिर वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में चीफ मिनिस्टर ने गवर्नर के ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक कर दिया, ये बोल के कि आप मेरा बार-बार अपमान करते हैं। गवर्नर का ये बोलना है कि नहीं मैं गवर्नर हूँ तो कॉन्स्टिट्यूशन में मुझे पावर है, मैं आपसे सब सवाल जवाब मांग सकूँ। तो वो सब issues in federalism and, uh, executive के अंदर ही गवर्नर एंड सीएम की नोकझोंक। एथिक्स में कुछ कॉलम था tourist behaviour in public places.
वो कुल मिलाकर बात ऐसी है, जापान में क्योटो जो कि क्लाइमेट चेंज के वो प्रोग्राम के लिए मशहूर था, वहाँ पर बहुत सारे अमेरिकन टूरिस्ट आते हैं, लेकिन वहाँ की लोकल जनता विरोध करती रही कि ये अमेरिकन टूरिस्ट हमको नहीं चाहिए। उसके कारण क्या है, वो शांति से अपने बौद्ध मंदिर में प्रार्थना करते हो तो भी आके सब शोरगुल करें, सेल्फी खींचनी है, सेल्फी खींचनी है, और उसके चलते जितना ट्रैफिक जाम वगैरह होता है तो लोकल लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। So while it is correct कि टूरिज्म से Economy को मदद मिलता है, लेकिन साथ ही साथ स्थानिक लोगों का भी ख्याल रखा जाए, that too is need to be considered. हाँ, तो ये सब आप अलग अलग जो केस स्टडी बनती हैं कि आप म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर हैं, म्यूनिसिपल कमिश्नर IAS ऑफिसर, आप क्या करेंगे इस एरिया को डेवलप करने के लिए। हाँ, तो मैं टूरिज्म को प्रमोट करूँगा, लेकिन साथ ही साथ लोगों का भी ख्याल रखना चाहिए कि आम लोग उधर परेशान नहीं हो। इंटरनेशनल रिलेशन में कुछ कॉलम्स वगैरह देखिए, ज़्यादातर कॉलम तो पिछले तीन दिन से थे Economic Survey और Budget के बारे में, उसके मुद्दे हमने देख लिए। फिर एक आज कुछ नया था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से क्लाइमेट चेंज या इधर ऊपर कुछ खास मज़ेदार नहीं था। गलवान वैली में चीन का जिस सोल्जर को उसने बहादुरी का चीन वालों ने मेडल दिया था, वो विंटर ओलंपिक्स में टॉर्च लेके, मशाल लेके दौड़ रहा है, नहीं काम का है। Rule number five will be violated, एक था टाइगर जेम्स बॉन्ड वाली न्यूज़ हो गई। डिप्लोमेसी में इंडिया इसराइल रिलेशनशिप, इसराइल के दरे नक्शे में ये इसराइल पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, ये सब। अब यहाँ पर ये गोलन हाइट्स, गाजा पट्टी, ये सब में उनकी पैलेस्टाइन डिस्प्यूटेड, उनके सब मामले चलते रहते हैं इंटरनेशनल रिलेशन में, देख लेना। अब उसमें नया क्या आया, अपने इंडिया और इसराइल के फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन जब उनकी एम्बेसी भारत में खोली गई हो ऐसा कुछ, उसके तीस साल पूरे हुए। एक ज़माने में इंडिया और इसराइल की रिलेशन बहुत अच्छी नहीं थी, दूरी हम बनाते थे क्योंकि इंडिया को अरब देशों से कच्चा तेल खरीदना होता था और भारत के मुस्लिम लोग वो पैलेस्टाइन वाले मामले में वो नाराज़ नहीं हो जाए, इसलिए हम इसराइल के प्रति बहुत ज़्यादा दोस्ती दिखाते नहीं थे रूलिंग पार्टी के द्वारा। फिर धीरे धीरे अभी और उसी सब के अंदर पैलेस्टाइन को नॉन वोटिंग टाइप का observer member, non member observer बनाया गया यूनाइटेड नेशन में, उसमें भी भारत ने पैलेस्टाइन को सपोर्ट किया था वगैरह। हालांकि आजकल हम इसराइल के साथ दोस्ती ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, एग्रीकल्चर, साइंस, डिफेंस में हम कोऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी तनाव बढ़ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, वो international criminal court, international criminal court में एक केस चल रहा है कि इसराइल के सैनिकों ने पैलेस्टाइन में ये सब लोगों के साथ ह्यूमन राइट अब्यूज़ किया, नरसंहार किया, उस पर केस चल रहा है। तो इसराइल ने कहा कि हम इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अधिकार क्षेत्र को मानते ही नहीं, और इसराइल चाहता था कि इंडिया भी हमारे फेवर में कुछ बोले कि इसराइल की बात सही है और आईसीसी ये सब में कुछ बोलना नहीं चाहिए, लेकिन इंडिया ने ऐसा कुछ किया नहीं, इसलिए इसराइल नाराज़ हो गया। फिर ये पेगासस सर्वेलेंस सॉफ्टवेयर जो इसराइल की कंपनी ने बनाया था और वो सब के चलते कंट्रोवर्सी आती रहती है। फिर पाकिस्तान, और वो चर्चा में इसलिए आया कि पाकिस्तान का जो एम्बेसडर टू यूएसए नया अपॉइंट हुआ मसूद खान, नाम उसका याद रखने की ज़रूरत नहीं। समझना हमें यह है कि अमेरिका ने अभी तक उसको एक्सेप्ट नहीं किया कि we accept you as the ambassador of Pakistan to America. उसका कारण ये है कि रिपब्लिकन पार्टी के एक सांसद ने राष्ट्रपति बिडेन को लेटर लिखा है कि मसूद खान एक जिहादी है, आतंकवादियों से संवेदना रखना है और अमेरिका और अपने मित्र राष्ट्र भारत की सुरक्षा के लिए खतरा है। हाँ, तो ये क्या जेम्स बॉन्ड वाली समाचार थोड़ी तो है, लेकिन समझना ये भी है कि अगर ये लेटर को देखते हुए प्रेसिडेंट बिडेन अमेरिका में इस एम्बेसडर को रिजेक्ट कर दे कि ये नहीं चाहिए हमको, तो वो भी दिखाता है कि नाउ इट शोज़ कि अमेरिका इंडिया के प्रति ज़्यादा दोस्ती दिखाने के लिए पाकिस्तान को साइडलाइन कर रहा है। तो वो बनता है मुद्दा जब ये और डेवलप हो। नेपाल में 500 मिलियन डॉलर की कुछ मदद करे अमेरिका, काम का नहीं। श्रीलंका ने भारत से लोन लिया, उसके तो अब इतने वादे चले, रोज लेगा, काम का नहीं। लेटेस्ट Budget में भारत ने चीन से इंपोर्ट होने वाले ये अम्ब्रेला, हेडफोन, ईयरफोन वगैरह पर टैक्स ज़्यादा लगाया, क्योंकि हमारा चाइना के साथ ट्रेड डेफिसिट ज़्यादा है, उधर से हम इंपोर्ट बहुत करते हैं, एक्सपोर्ट कम कर पाते हैं, तो ये सब किया। फिर एक और राजा मोहन की कुछ कॉलम थी जियो Economics के बारे में, वो सब लंबी चौड़ी बात यहाँ पर मैंने लिखी है। ये टेक्स्ट नोट आपको मिल जाएगा TELEGRAM चैनल मेरी Mrunal वर्जी पर। कुल मिलाकर उसमें समझना क्या है कि कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद सब देशों ने मिलिट्री कंपटीशन कम किया, लेकिन इकोनॉमिक कंपटीशन बढ़ गया। पिछले तीस साल में चीन ने तो बहुत पैसा कमा लिया और उसकी मदद से वो गरीब देशों को कर्जा देके अपना गुलाम बना रहा है, जैसे पाकिस्तान को किया। तो अब किसी देश को गुलाम बनाने के लिए वहाँ पर अपनी मिलिट्री भेजने की ज़रूरत नहीं, जैसा कि ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटेन ने भारत में अपनी मिलिट्री भेजी थी। ये ऐसा ही लोन में पैसा दे के आप किसी को भी गुलाम बना सकते हैं। अमेरिका में चलता है कैपिटलिज्म, पूंजीवाद, चीन में चलता है साम्यवाद, कम्युनिस्ट। लेकिन फिर भी ज़्यादातर अमेरिकी कंपनी अपना इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान तो चीन में बनाती है। तो मतलब ये जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म, अंत में सब लोगों को पैसा कमाना है, तो चाइना और अमेरिका जैसे एक ही तरीके से काम कर रहे हैं। चाइमेरा ऐसा नया शब्द पैदा हुआ। फिर आसियान कंट्री अपने पड़ोसी सब और कुछ मित्र देशों के साथ RCEP agreement, regional comprehensive partnership agreement बनाना चाहते थे। इंडिया ने उस पर साइन नहीं किया, उनको डर था कि वो न्यूजीलैंड का सब डेयरी सामान आएगा तो अपने लोकल फार्मर को परेशानी होगी, इंडोनेशिया मलेशिया से जो ये चाय कॉफ़ी रबर मसाले आएंगे उससे अपने लोकल फार्मर्स को परेशानी होगी, और चीन से जो सामान आएगा उस पर हमने कम टैक्स लगाना होगा तो हमें परेशानी होगी, इसलिए हमने वो साइन नहीं किया।
तो इधर भी वो राजा मोहन का कहना है कि ये बराबर है, क्योंकि चीन जहाँ पर भी ट्रेड अग्रीमेंट में हो उसमें हम अगर साइन करें तो शॉर्ट टर्म में शायद हमको फ़ायदा हो भी जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो चीन है ऐसा कि वो उसके चलते बाकी देशों का वो नुकसान करवा ही देगा। जैसे वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम पे पाकिस्तान गुलाम बन गया। इसलिए इंडिया ने क्या करना चाहिए, एक एक करके बाकी सब देशों के साथ खुद से फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन करे, जैसे ऑस्ट्रेलिया के साथ या ब्रिटेन या फ्रांस के साथ। और हमने अपनी जो विदेश नीति बना रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी, आर्थिक नीति, इकोनॉमिक पॉलिसी, सामरिक नीति मतलब मिलिट्री और वो सब स्ट्रेटेजिक पॉलिसी, ये तीन अलग अलग चीज़ नहीं देख सकते, इन सबको इंटीग्रेटेड तरीके से देखना होगा, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। अब इसमें ऐसा कुछ नहीं जो आप नहीं जानते, लेकिन ये सब क्यों ऐसा पढ़ते रहना चाहिए ताकि अपने पास वो वोकेबुलरी और आर्टिकुलेशन स्किल हो कि कुछ भी पूछा जाए mains में हम बोल बच्चन कर सके। जैसे ये जो हमने इतना पढ़ लिया, ये 272 वर्ड्स का माल हो गया, geo economics and some economic diplomacy वगैरह। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, China, France, USA, Russia, Britain. इन लोगों ने कुछ नया अग्रीमेंट या अनाउंसमेंट किया अगेंस्ट द न्यूक्लियर वेपन्स, हाँ कि अब से ये परमाणु हथियारों की स्पर्धा नहीं करेंगे और उसे कम करेंगे और निशस्त्रीकरण पर ध्यान रहेगा, एशिया और मिडल ईस्ट में तनाव कम किया जाए, न्यूक्लियर एनर्जी को डेवलपमेंट के काम में यूज़ करें, डिस्ट्रक्शन के काम में नहीं यूज़ करेंगे, वगैरह वगैरह। फिर उसी के साथ जुड़ा एक मुद्दा वैल्यू एजुकेशन, एथिक्स के लिए। मित्रों, एजुकेशन के नाम पे हम मैथ्स, इंग्लिश, फिजिक्स, साइंस तो पढ़ाते हैं, लेकिन पीस एजुकेशन पढ़ाना भी उतना ज़रूरी है। शांति की शिक्षा मतलब ये डिसआर्मामेंट, निशस्त्रीकरण, डीन्यूक्लियराइजेशन, परमाणु हथियारों को नष्ट किया जाए, ऐसा क्यों करना है, तभी वो सब बच्चों को पढ़ाया लिखाया जाए, then in future they can, when they become politicians, bureaucrats, they can make proper policies. और ऐसी जो पढ़ाई करवाई जाए उसमें सब नकारात्मकता का एहसास करवाना भी जरूरी है। मतलब जो नेगेटिव चीज़ें हुई थी, हिरोशिमा, नागासाकी, बॉम्ब फेंका, लोग मर गए, समाज में क्या शोषण हुआ, वो सब वास्तविकता दिखानी चाहिए। आजकल बहुत सारी हिस्ट्री को दबाया जाता है, छुपाया जाता है कि सब नहीं, जैसे हम लोग अगर एनसीईआरटी नहीं पढ़े तो मतलब किसी का कोई, किसी ने मारकाट की नहीं थी, सब धर्म सहिष्णु राजा थे और सब प्यार मोहब्बत से रहते थे in the new NCERT, but in reality there are many things जो हुई थी। तो ये सब मतलब वो भी पढ़ाना ज़रूरी है। और स्कूल की कोशिश सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स पैदा करने की नहीं होनी चाहिए, कुछ क्रिटिकल थिंकर्स भी पैदा करने की होनी चाहिए। फिर मसला इंडिया रशिया, वो आप जानते हैं कि रशिया ने ये यूक्रेन के बॉर्डर पे अपनी फ़ौज खड़ी कर दी है, तो यूनाइटेड नेशन में कुछ चर्चा होने वाली थी, उसमें इंडिया केन्या और गाबोन। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में रशिया यूक्रेन के मामले पर जो चर्चा हो रही थी तो भारत, केन्या और गे, गाबोन या गेवन जो भी देश है, गैबोन, हम्म, ये तीनों ने एब्सटेन किया, वोट नहीं दिया, हाँ भी नहीं ना भी नहीं, क्योंकि वो अपना न्यूट्रल पोजीशन बनाए रखना चाहते थे। भारत का स्टैंड क्या है, लंबी चौड़ी चिकनी चुपड़ी बात है, वो ऐसा कि ये सब लोग प्यार मोहब्बत से रहे, झगड़ा बंद करो वगैरह वगैरह। मालदीव्स, मालदीव्स कहाँ पर है? ये भारत, श्रीलंका, थोड़ा हम जाएं वेस्ट साइड पे, साउथ में, इक्वेटर, विषुववृत्त के जो गुजर के चले ऐसा ये दिखता है हमको मालदीव्स। मालदीव्स में भारत विरोधी प्रदर्शन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं पिछले दो सालों से। तो मालदीव्स की सरकार एक नया कानून बना रही है कि वहाँ कोई भी आंदोलनकारी अगर ऐसा कहेगा कि मालदीव्स किसी और देश का गुलाम है या ये भारत का वो पॉलिटिकल, Economy और मिलिट्री ऑक्यूपेशन में है, तो वो आंदोलन आंदोलनकारी को जेल में भेजा जाएगा और उस पर कुछ दस बीस हज़ार मालदीवियन रुपया नाम की करेंसी का दंड भी लगेगा। फिर तो कुछ खास नहीं था। एजुकेशन में आईआईटी दिल्ली चाहता है कि हम सऊदी अरब और इजिप्ट में अपने कैंपस खोलें, तो ऐसा अलग-अलग भारत के कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूट्स विदेशों में अपने कैंपस खोल सके कि नहीं, उसके लिए के राधाकृष्णन पैनल बनाई गई है। फिर GPSC Gujarat state service exam के लिए कुछ समाचार थे। अपार्ट फ्रॉम that ज़्यादातर बातें तो Budget, Economic Survey वगैरह की थी पिछले तीन दिन से, वो अलग वीडियो में हमने देख लिया। तो ये था आज का newspaper. See you next time.